हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel the CAD point पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं AutoCAD के Copy Command के बारे में। जैसा कि देखिए यहाँ पे हमें मिल जाता है मॉडिफाइड टूल बार में Copy Command. इसी के बारे में दोस्तों मैं आज आप लोग को बताऊंगा कि कैसे इसका यूज़ किया जाता है अपने ड्राइंग्स को बनाते समय। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमांड है दोस्तों, तो बने रहिए मेरे साथ, वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने अगर हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे भी आप लोग को मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें मिल जाता है मॉडिफाई टूल बार लिखा हुआ है, जैसे मॉडिफाई, यहीं पे हमें मिल जाता है। देखिए ये देखिए यहाँ पे मिल जाता है हमें Copy Command. कॉपी जैसे नाम से ही समझ आ रहा है, कॉपी मतलब किसी भी चीज़ को कॉपी करना है ना, कॉपी पेस्ट करना, जैसे कि हम एक्सेल वगैरह में करते हैं उसी तरीके से हम AutoCAD में भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक तरीका अलग होता है। कैसे करते हैं मैं वो आप लोगों को बताऊंगा। तो Copy Command को यूज़ करने के लिए आप डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक कर सकते हो या फिर दोस्तों अपने कीबोर्ड से आप प्रेस कर सकते हो सी ओ एंटर। सी ओ क्या होती है दोस्तों, इसकी शॉर्टकट की होती है। तो मैं दोनों तरीके से आपको यूज़ करके दिखाऊंगा कि कैसे इसको यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों, एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। तो मान लीजिए कि मेरे पास यहाँ पे एक सर्किल है। इस सर्किल को क्या करना है, मुझे सेम सर्किल को यहाँ पे कॉपी करना है। तो कैसे करूँगा कॉपी, तो कॉपी करने के लिए दोस्तों आप लोग को क्या करना है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप लोग को कीबोर्ड से अपने प्रेस करना है C O enter. C O enter करने के बाद देखिए दोस्तों क्या होगा, जैसे मैंने सी ओ एंटर कर दिया, अब ये पूछ रहा है दोस्तों स्पेसिफाई बेस पॉइंट है ना। तो क्या करना है मुझे, कहीं से भी इस मतलब इस ऑब्जेक्ट को कहाँ से आप कॉपी करना चाहते हो, मतलब कहाँ से इसको पकड़ना चाहते हो, तो इसको आप कहीं से भी उठा के कॉपी कर सकते हो। तो सबसे अच्छा रहता है ज़्यादातर कि आप किसी भी पार्ट को सेंटर से उठाएं और उसे लेके जाएं। तो मैं यहाँ सेंटर पे क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद इसे नीचे की ओर अपने माउस को स्क्रॉल करूँगा। तो देखिए नीचे की तरफ आ रहा है ये, है ना। तो यहाँ पे आप लोग को क्या पूछ रहा है, स्पेसिफाई सेकंड पॉइंट, मतलब डिस्टेंस पूछ रहा है कि आप लोग को कितने डिस्टेंस पे इसको कॉपी करना है। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे 150 पुट करता हूँ और एंटर कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों क्या हुआ, यहाँ पे ये कॉपी हो गया। लेकिन अभी भी क्या है दोस्तों, मैं Copy Command के अंदर हूँ। अभी भी क्या हो रहा है, ये अभी भी दिखा रहा है मेरे साथ साथ कि ये भी अभी भी और कॉपी हो सक रहा है। तो इससे बाहर आने के लिए आप लोग को क्या करना है, अपने माउस से क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है, देन यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए एंटर, इस पर क्लिक करना है। तो आप इस कमांड से बाहर आ जाओगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप Copy Command कॉपी कर सकते हो किसी भी ऑब्जेक्ट को या किसी भी पार्ट को। तो चलिए एक बार और समझते हैं इसको कैसे करना है। तो मान लीजिए कि मेरे पास दोस्तों यहाँ पे एक रेक्टेंगल है और रेक्टेंगल के अंदर देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरे पास एक सर्किल है। अभी इस सर्किल को मुझे चारों कॉर्नरों पे बनाना है। तो मैं कैसे इसको कॉपी करके देखिए बना सकता हूँ। तो देखिए सेम करना है कॉपी करने के लिए, तो आप लोग को यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे प्रेस करना है सी ओ एंटर, देन यहाँ पे आप लोग को सेंटर पे पकड़ना है। फिर यहाँ से यहाँ आप लोग को डिस्टेंस पुश करनी है। देखिए दोस्तों अभी क्या हो रहा है, मैं चारों तरफ को अपने माउस को मूव कर पा रहा हूँ, मतलब फ्री हैंड है। तो इसको अब सीधे एग्जैक्ट 90 डिग्री में करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से अपने ऑर्थो मोड को ऑन कर देंगे। इससे क्या होगा, देखिए अब 90 डिग्री में मैं कर पा रहा हूँ। तो आप लोग इसको डायरेक्ट यहाँ से यहाँ डायमेंशन के साथ भी कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्ट यहाँ पे चाहते हो कि मैं यहाँ पे आके छोड़ दूँ तो यहाँ भी एक, एक बार क्लिक कर देना है। देन इस तरफ को चाहते हो तो यहाँ पे कर दीजिए, देन नीचे की ओर यहाँ से है ना। इस तरीके से आप जहाँ भी लेके जाना चाहते हो वहाँ पे कर सकते हो। मैं यहाँ पे लेके जाऊँगा तो यहाँ हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए हो रहा है इस तरफ को, लेकिन अभी क्या हो रहा है 90 डिग्री में जा रहा है। तो मैं यहाँ से ऑर्थो मोड ऑफ करता हूँ और यहाँ पे लेके आता हूँ और इसको यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ और राइट क्लिक और एंटर। तो देखिए इस तरीके से ये कॉपी हो गया। इस तरीके से आप दोस्तों Copy command का यूज़ कर सकते हो। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों ये, है ना। आशा करता हूँ कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा दोस्तों, यहाँ पे देखिए कॉपी के नीचे मिल रहा है स्ट्रेच कमांड कि कैसे इसका यूज़ किया जाता है। तो बने रहना मेरे साथ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thanks for watching this video.